नमस्कार, The Sunday Post में आपका स्वागत है। इस वक्त मैं कमरा नंबर इक्यावन में खड़ी हूँ। ये साबरमती का बॉयज़ हॉस्टल है और रविवार की शाम लगभग छः बजे के करीब इस कमरे में वो गूंज जिनको नकाबपोश गुंडे कहा जा रहा है और जिनकी पहचान अभी नहीं की जा सकी है, वो एंटर करते हैं और इस कमरे में रह रहे जो छात्र हैं सूर्य प्रकाश की अगर बात सुने तो उन्होंने सिर्फ अंबेडकर जी की तस्वीर ये देखी जो दरवाजे पे बनी हुई है और सिर्फ इसे देखते ही उन्होंने यहाँ हमला करना शुरू कर दिया और उनको लगा कि जिसके अंदर है उसको भी पीटा जाए। फिलहाल हम आपको लिए चलते हैं सूर्य प्रकाश के पास ही और उन्हीं से पूछते हैं कुछ सवाल। और
मेरा नाम सूर्य प्रकाश है, मैं देवरिया ज़िला का रहने वाला हूँ।
जी।
यहाँ पर शोध कर रहा हूँ। मास्टर्स मैंने यहीं से किया हुआ है। ग्रेजुएशन सेंट स्टीफेंस महाविद्यालय दिल्ली विश्वविद्यालय से मेरा हुआ है। और इस समय मैं आपको बता रहा हूँ कि रविवार की यह घटना जिससे हम सभी दहशत में, खौफ में, डर के साए में जी रहे हैं, इस साए को बनाने वाला जो मॉब है, जो भीड़ है, वो छः बज के पैंतालीस मिनट पे आती है और उसके प्रवेश करते ही साबरमती के छात्रावास की लाइट चली जाती है। ये उदाहरण मैं इसलिए देना चाहता हूँ कि पुलिस प्रशासन और जो jnu प्रशासन है उसकी मिली जुली भगत रही है, मिलजुल कर इन्होंने ये काम किया है। और JNU साबरमती छात्रावास में जैसे वो प्रवेश करते हैं, माँ बहन की गालियाँ और दहशत पैदा करने वाली आवाज़ें और काली सोच, काले लोग, काली गालियाँ और काले ही उनकी जो वेशभूषा है वो सब कुछ काले ही थे, जिससे भी खौफ, डर और दहशत पैदा कर सकें। उन्होंने हमारे बगल के दरवाजे को और शीशे को तोड़ा, पहले सामने वाले दरवाजे को और शीशे को भी तोड़ा। जब मेरे दरवाजे की बारी आई उससे पहले मैं सचेत हो चुका था। ये जो मैं कुर्सी देख रही हैं, ये कुर्सी यहाँ पे थी, मैं यहाँ लैपटॉप लगा के ईयरफोन से पढ़ाई कर रहा था और मेरे दरवाजे के ऊपर का जो शीशा है उस पर उन्होंने रॉड से मारा और उस शीशे का जो टुकड़ा है वो सीधे मेरे सर पे आके लगा।
जी।
यही हुडी मैं पहन के पढ़ रहा था और ये टोपी ना लगी होती तो मेरे सर से आपको खून नज़र आ, आ रहा होता या फिर पट्टी लगी हुई होती। और जब वो शीशा तोड़ दिए तो मैं अंदर से चिल्लाया कि मैं ब्लाइंड हूँ, मुझे मत मारो। तो उन्होंने दरवाजे की कुंडी को ऊपर से, वो जो आप देख रही हैं, वहाँ से वार किया और वो कुंडी खिसक गई और दरवाज़ा खुला।
जी।
और फिर उन्होंने मेरे, मैं सर को बचाया तो मेरे पीठ पे पाँच सात दस सरिये लगे।
सरिये से वो वार कर रहे थे आप?
बिल्कुल रॉड से वार, मतलब जानवर को भी कोई लाठी डंडे से भगाता है, मारता है, लेकिन वो इंसान इंसान को रॉड से मार रहे थे सरिये से।
क्या बोल रहे थे वो मारते वक्त?
उनके साथ एक लड़की थी, वो कह रही है अंधा है तो क्या हुआ, मारो साले को, अंधा है, झूठ बोल रहा है। ये कहते हुए मेरे चीखने के बाद 156 गो टू 156 करते हुए वो ऊपर चले जाते हैं।
हाँ, हमने 156 के कमरे के हालात देखी और बड़ी बुरी स्थिति है उस कमरे की। तो आपको लगता है वो टारगेट करके मार रहे थे?
बिल्कुल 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 मैम, उनके साथ जो व्यक्ति था उनमें कुछ ऐसे लोग थे जो JNU के रह रहे सा, साबरमती छात्रावास में रह रहे लड़कों के विषय में जानते थे।
वो लेफ्ट के हैं, राइट के हैं, ये कहना बड़ा मुश्किल है।
ये लेफ्ट और राइट की लड़ाई नहीं है, राइट वर्सेस रॉन्ग की लड़ाई है, मुझे ऐसा लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मैम मैम कि ये दहशत और खौफ पैदा करने वाले जो लोग हैं, ये निश्चित रूप से वो किसी भी नस्ल के, के वो इंसान नहीं है, कुल मिला के ये है उनकी, वो जानवर से भी गिरे हुए लोग हैं। और मैम कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि उन्होंने 20 से 25 मिनट तक यहाँ पर जो भी कमरे हैं, कई कमरों को तोड़ा लोगों को और दहशत पैदा की। और मैम मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि सामान को तो उन्होंने नुकसान पहुँचाया ही, उसके बाद जब हम पुलिस प्रशासन को कॉल किए, जिसे सौ नंबर, जिससे आपको सुरक्षा की उम्मीद रहती है, जिससे आप चाह रहे होते हैं कि आपकी सुरक्षा होगी, आपकी रक्षा वो करेंगे, वो कहते हैं पीटो फिर हम आएंगे, तुम्हारी मटर गश्ती, तुम अंधे हो तो क्या हुआ, देशद्रोही हो तुम लोग। और मेरे साथ के जो लोग कॉल कर रहे हैं, जब उन्होंने नंबर पहचान लिया तो कॉल रिसीव करना बंद कर दिया। मेरी जो हेल्प कर रहे थे, एम्बुलेंस में चढ़ा रहे थे मैम, वो हमारी वीडियो उनको कह रहे हैं पुलिस वाले कि इनकी वीडियो लो, इनकी फ़ोटो बनाओ। जो तोड़ फोड़ किया उसकी वीडियो फ़ोटो की उन्हें कोई चिंता नहीं। जो संवेदना के वशीभूत होकर, जो इंसानियत होने, इंसान होने के नाते इंसान की हेल्प कर रहा है,
उन पर आरोप भी लग रहे हैं कि जो पुलिस का कार्य होता है वो वो नहीं कर रहे थे और उनके संरक्षण में कहीं ना कहीं ये हुआ है, ऐसा आरोप लगाया जा रहा है। इससे कितने सहमत हैं आप?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मैं सहमत हूँ। इसमें पुलिस का पूरा पूरा रोल है, क्योंकि मॉब से पहले एक छोटी सी मॉब कह लें या भीड़ कह लें वो आई तो पुलिस को बुला लिया गया था, लेकिन जैसे ही दूसरी मॉब आई मार धाड़ करने वाली, उसके आते ही पुलिस झट चंपत हो जाती है। उसको ऐसा लगता है आकाश ने अपने आगोश में ले लिया हो।
क्या विश्वविद्यालय प्रशासन से कोई एडमिनिस्ट्रेशन का आया, अ, कोई भी अ, आप लोग से संवाद करने की आप लोग के साथ ये हुआ?
शाम छः बज के पैंतालीस मिनट रविवार के बाद जब चोटिल मैं हो गया, उसके बाद से लेकर अब तक लगभग 48 घंटे होने को आ रहे हैं। कोई JNU का प्रशासन, स्नेहा मैम एक वार्डन है यहाँ पे, उनके अलावा कोई मेरे से बात तक नहीं किया है, ना पूछताछ किया है। वीसी की जो छाया है वो भी JNU से बहुत दूर है, पिछले नब्बे दिनों से सब चल रहा है फी को लेकर, और वो कोई भी प्रशासन का व्यक्ति, मतलब लड़के लड़कों की हेल्प कर रहे हैं, लड़के ही लड़कों लड़कियां सहायता कर रहे हैं एक दूसरे की, वरना JNU प्रशासन, JNU पुलिस या पुलिस बाहर के जो भी कोई भी हेल्प करने के लिए स्टाफ कोई तैयार नहीं है।
अच्छा, इतना दहशत का माहौल चल रहा है, क्या आपने ये सोचा कि इन सब पचड़ों से दूर मैं घर चला जाता हूँ?
यस यस मैम, मैं घर चला जाता हूँ, और इसलिए भी कि जब मैं चोटिल हुआ उसके बाद हज़ारों कॉलें आई हैं मुझे मैम।
जी।
वो कह रहे हैं कि आप मीडिया फेस बनोगे तो मार दिए जाओगे, और आज सुबह कॉल आई कि अब तू बचेगा नहीं। तो ये मैम मतलब दहशत।
इन सब की शिकायत आपने की कि इन नंबरों से हमें थ्रेटनिंग हो रही है?
बिल्कुल बिल्कुल मैम, मैं नंबर भी बता रखा हूँ और शिकायत भी मैंने बोला हुआ है, प्रेसिडेंट को बोला हुआ है, पुलिस को भी बोला हुआ है। यहाँ पे कुछ लोग आए हुए थे जो ए, मतलब रिसर्च कर रहे थे, अपना शोध कर रहे थे कि क्या हुआ है, वो एग्जीबिशन एक अपना लेकर कुछ जो भी उनका था, मैंने सबको बताया है, मीडिया में बताया है कि मैंने नंबर तक बताया है कि मेरे साथ इन नंबरों की कॉल आई है। अननोन व्यक्ति अननोन नंबर से कॉल करके कहता है कि तुम बचोगे नहीं।
और कोई कार्रवाई नहीं हो रही है।
कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। दहशत, डर, खौफ लोगों के अंदर।
इन सब के बीच भी सूर्य प्रकाश का कोई उम्मीद नजर आती है आपको?
उम्मीद मुझे सिर्फ इस चीज़ की है कि ये बात जो आपके थ्रू आम जनता तक, क्योंकि मैं आम व्यक्ति हूँ तो मुझे पता है कि आम व्यक्ति की दुआएं, उनकी सहानुभूति, उनका आशीर्वाद, बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद यदि रहेगा मेरे साथ तो मुझे लगता है मैं किसी भी मुसीबत का सामना कर सकता हूँ।
ये थे हमारे साथ सूर्य प्रकाश जी, जिनको लगता है कि इतने दहशत के माहौल के बावजूद भी अगर आम आदमी एक आम आदमी से दुआएं मांगता है और वो दुआएं मिलती हैं तो निश्चित तौर पर इन सब माहौल से वो निकलेंगे और कुछ अच्छा होगा। अभी भी वो इस आशा और उम्मीद के सहारे यहाँ पर हैं। आगे भी हम आपको और भी जानकारी JNU से देते रहेंगे। नमस्कार।